C.I.E.T. N.C.E.R.T. के जरिए पेश है सफ़ा नमबर साथ सबक दो तोते की चाला की अरब के एक सौदागर ने एक तोता पाला था बहुत खुबसूरत और अच्छी आवाज वाला तोता सौदागर परिंदों की बोली जानता था और तोते से मीठी मीठी बाते किया करता था एक बार सौदागर हिंदुस्तान के सफर के लिए तयार हुआ उसने अपने तमाम नौकरों चाकरों से पूछा उस मुलक से तुम्हारे लिए क्या तोफा लाओं सबने अपनी अपनी पसंद की चीज़े बताई आखिर में तोते की बारी आई तो उसने कहा मुझे कुछ मंगवाना तो नहीं है अलबता मेरी कौम के लोगों को मेरा सलाम पहुँचा दीजिए और मेरा हाल बता दीजिए उनसे कहिए कि मैं परदेश में हूँ और आपने मुझे भुला दिया किसमत ने मुझे कैद में डाल दिया है आप आजाद हैं और बागों की सैर करते फिरते हैं मैं रात दिन वतन की और आपकी याद में तड़पता रहता हूँ इस कैद से रिहाई की कोई सूरत हो तो मुझे बताईए वरना मैं यूँ ही घुट-घुट कर मर जाऊंगा सफ़ा नमबर आठ सौदागर ने तोते की बाद भी लिख ली जब वो सफर करते करते हिंदुस्तान की सरहद में ताखिल हुआ तो उसे तोतों का एक जुंड नजर आया उसने अपनी सवारी रोकी और तोते का सलामों पयाम पहुँचाया पयाम सुनते ही उन तोतों में से एक थर थरा कर जमीन पर गिरा और ठंडा हो गया सौदागर को बहुत अफसोस हुआ कि उसने ये पैगाम क्यूं पहुँचाया शायद ये तोता उस तोते का अजीज था इसलिए सद्मे से गिर कर मर गया अब वो क्या कर सकता था बात जो होनी थी वो हो गई उसने सवारी आगे बढ़ाई कुछ दिनों के बाद सौदागर वतन लोटा तोते ने अपने तोफ़े के बारे में पूछा सौदागर ने कहा इस सलसले में मुझे बहुत रंज उठाना पड़ा और तुम्हारी बात कहकर मैं बहुत पश्टाया आखिर ऐसी कौन सी बात थी जिससे आपको सद्मा उठाना पड़ा तोते ने पूछा सौदागर बुला पेड़ पर तोतों का एक जुंड बैठा हुआ था जैसे ही मैंने तुम्हारा सलामों पयाम पहुँचाया उनमें से एक तोते का बुरा हाल हो गया उसका दिल पड़ गया वो कपकपा कर जमीन पर गिर पड़ा और ठंडा हो गया सौदागर के तोते ने जो ये माजरा सुना तो वो भी उसी तरह कपकपाया पिंजरे में गिर पड़ा और ठंडा पड़ गया सौदागर ये देखकर बहुत रंजीता हुआ दातों से उंगलियां काट लें रोने धोने लगा और अपने आपको मलामत करने लगा हाई मैंने ये कैसी गलती की अगर मैं ये बात ना कहता तो क्या हर्ज हो जाता सौदागर ने रो धोकर तोते को उठाया और पिंजरे से बाहर फेंक दिया तोता जमीन पर गिरते ही उड़ा और एक पेड की टहनी पर जा बैठा सौदागर ने हैरान होकर पूछा हैं ये क्या माजरा है तोते ने कहा मेरी कौम वाले तोते ने मुझे सबक दिया था कि तू अपने मीठे मीठे बोल और प्यारी प्यारी बातें छोड़ दे अपने को मुर्दा बना दे फिर तू आजाद हो जाएगा तोते ने ये कहा और उड़कर अपने वतन हिंदुस्तान रवाना हो गया सफ़ा नंबर नौ एक लव्ज और मानी सोदागर तिजारत करने वाला खुबसूरत अच्छी शक्ल वाला परदेश वो मुल्क जो अपना वतन ना हो रिहाई आजादी अजीज रिष्टेदार ठंडा होना मर जाना रंज उठाना सदमा बरदाष्ट करना दिल फटना बहुत अफसोस करना रंजीदा घंगीन घुट घुट कर मर जाना तकलीफ उठा उठा कर मरना दो गौर कीजिए तोते ने तोफे के बदले में दोस्तों को सलाम और पयाम इसी लिए भेजा था कि उसे ये मालुम हो सके कि रिहाई कैसे हासिल की जा सकती है अलिफ, सौधागर किस मुल्क के सफर पर निकला था बे, तोते ने अपने दोस्तों को क्या भिजवाया था जीम, सौधागर को किस बात पर अफसोस हुआ दाल, तोते की चाला की क्या थी चार, खाली जगों को दिये हुए सही लवजों से भरिये रिहाई, तोहफे, बोली, सूरत, थर-थराकर, अजीज अलिफ, सौधागर परिंदों की खाली जगा जानता था बे, इस कैसे खाली जगा की कोई खाली जगा हो तो मुझे बताईए जीम, पयाम सुनते ही उन तोतों में से एक, खाली जगा, जमीन पर गिरा और ठंडा हो गया दाल, शायद ये तोता उस तोते का खाली जगा था हे, तोते ने अपने खाली जगा के बारे में पूछा पांच, दिये हुए लवजों से जुमले बनाईए वतन, खाहिश, सबक, माजरा, सदमा, रंच छे, इन मुहावरों पर गौर कीजिए अलिव, पानी में आग लगाना बे, अपना उल्लू सीधा करना जीम, आसू पोचना सफ़ा नंबर ग्यारह ये सब मुहावरे हैं मुहावरा आम बोल चाल में चंद ऐसे अल्फाज का मजमुआ होता है जिसमें अल्फाज अपने असलि मानी के बजाए मुख्तलिफ मानी में इस्तेमाल होते हैं दिये हुए मुहावरों को उस्ताद की मदद से समझे ठंडा होना, दिल फटना, दातों से उंगलियां काटना साथ दिये हुए लवजों को सुनकर बताईए कि क्या इनका इमला सही है अलिफ अजीज या अजीज या अजीज बे, शोदागर या सोदागर या सोदागर जीएं से से सदमा, सुआज से सदमा या सीन से सदमा दाल काफ सीन मीम ते किस्मत या काफ सीन मीम ते किस्मत या काफ स्वाद मीम ते किस्मत हे, अलीफ मदजबर आ, जुआद अलीफ डाल, आज़ाद, या, अलीफ मदजबर आ, जे अलीफ डाल, आज़ाद, वाउ, गाव लाम तोए छोटिये, गलती, या, गैन लाम तोए छोटिये, गलती, या, गैन लाम ते छोटिये, गलती, आठ, पढ़िये, समझिये और लिखिये, अलीफ, सौदागर ने तोता पाला था, बे, उसे तोतों का एक जुंड नजर आया, जीम, उसका दिल फट गया, पहले जुमले में सौदागर और तोता वाहिद हैं, जबके दूसरे जुमले में तोतों का लव्ज जमा है, इसी तरह दिल से मुराद एक दिल है, दातों और उंगलियां एक से ज्यादा के लिए आये हैं, वाहिद वो इस्म है जो सिर्फ एक शख्स, चीज या जगा को जाहिर करे, जबके दू या दूसरे ज्यादा हूं तो जमा कहते हैं, दिये हुए खानों में वाहिद की जमा और जमा के वाहिद लिखिए, वाहिद तुहफा, सौदागर, तोता, कौम, दिल, जमा, परिंदों, बातें, बागों, दातों, पिंजरे, सफ़ा नंबर बारहा, नौ, किसने किस से कहा, बताईए, अलिफ, उस मुल्क से तुम्हारे लिए क्या तुफ़ा लाऊं? बे, इस सिलसिले में मुझे रंज उठाना पड़ा, और तुम्हारी बात कहकर मैं बहुत पच्चताया. जीम, आखिर ऐसी कौन सी बात थी, जिस से आपको सदमा उठाना पड़ा? दाल, ये क्या माजरा है? दस, यहां कुछ जानवरों और परिंदों की तस्वीरे दी गई हैं. उनके घरों के नाम बताईए. अलिफ, बबर शेर खाली जगा में रहता है. बे, साप खाली जगा में रहता है. जीम, चिडिया खाली जगा में रहती है. सफ़ा नमबर तेरह, दाल, मुर्गी खाली जगा में रहती है. इसी के साथ ये सबक यहीं पर खत्म हुआ अभी आप सुन रहे थे सबक दो तोते की चाला की समय रिकॉर्डिस्ट बटिलैंग लिंग्डो समय फनकार परवेज गौहर और शिमाईला परवेज एडिटिंग हिदायत कार और तखलीक कार विमलेश चौधरी पेशकरदा CIET NCERT नई दिल्ली भारत